गाइज अगर आप अपने सिस्टम का cpu temperature ट्रैक करना चाहते हैं तो उसके लिए एक system tray हम यहाँ पे लगा देते हैं अपने टास्क बार पे, जिससे आपको लगातार ये पता चलता रहेगा कि करंट टाइम में आपका cpu temperature क्या चल रहा है। कई बार cpu temperature मेजर करना या फिर चेक करना जरूरी हो जाता है अगर आपका सिस्टम परफॉर्मेंस सही से नहीं कर रहा है, क्योंकि cpu temperature इंक्रीज होगा तो आपके सिस्टम की परफॉर्मेंस डाउन जाएगी। इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बना रखा है cpu temperature क्या होता है, अगर ज़्यादा temperature हो तो क्या करना चाहिए और इनफैक्ट कितना temperature आपके सिस्टम का रहना चाहिए, ये वीडियो आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि system tray आप कैसे लगा सकते हैं यहाँ पे। इसके लिए हम यहाँ पे एक टूल डाउनलोड करेंगे, उसके लिए हम एक वेबसाइट पे चलते हैं, गूगल पे टाइप करेंगे आप एच डब्ल्यू इन्फो, ठीक है, एच डब्ल्यू इन्फो आप टाइप करेंगे, यहाँ पे एक वेबसाइट ओपन होगी, ठीक है, H W info dot com ये वेबसाइट है, इस पे हम चलते हैं। इस पे चलने के बाद इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके का आएगा। फ्री डाउनलोड आपको करना है, इस पे क्लिक करना है आपको, ठीक है, फ्री टूल है। और यहाँ पर इंस्टॉलर, पोर्टेबल और पोर्टेबल फॉर डॉस, तीन तरीके के यहाँ पे वर्जन अवेलेबल है जिनको आप यूज कर सकते हैं। तो हम इंस्टॉलर यूज करते हैं, तो फ्री डाउनलोड पे यहाँ पे टैप करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन आ जाएंगे अलग-अलग सर्वर से डाउनलोड करने का। तो डायरेक्ट आप लोकल यूएस सर्वर का यूज लीजिएगा, डायरेक्ट इस पे क्लिक करते ही ये टूल आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपके पास इस तरीके का आइकन आ जाएगा, ई एक्स ई फाइल आ जाएगी जिसको आपको इंस्टॉल करना है, जैसे आप नॉर्मल सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं। डबल क्लिक करता हूं, मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूं। मैंने इसको इंस्टॉल करने के लिए येस किया, then next, then I accept the agreement, then next, then यहाँ पे जो इस भी डायरेक्टरी पे इंस्टॉल होना चाह रहा है इंस्टॉल होने दीजिए, next, yes, next, then install, ठीक है। तो ये हमारा इंस्टॉल हो गया है। लॉन्च करने के लिए क्या रहा है, हम लॉन्च कर देते हैं। फिनिश किया हमने, यस किया। यस करने के बाद हमारे पास दो ऑप्शन आ रहे हैं यहाँ पे, सेंसर्स ओनली और समरी ओनली। तो हम चाहते हैं कि यहाँ पे सेंसर्स ओनली हम यहाँ पे लें, जिससे कि हमें सेंसर्स के बारे में पता चल सके और उन सेंसर्स को हम अपने system tray पे लगा सकते हैं। समरी में सिर्फ आपको समरी मिलती है कि आपके सिस्टम की क्या परफॉर्मेंस चल रही है, ठीक है। देन यहाँ पे आप सेटिंग अप्लाई कर सकते हैं। सेटिंग में कुछ ऑप्शंस आते हैं आपके पास, यहाँ पे आप इसको स्टार्टअप पे आ, ले सकते हैं, show sensors on startup, minimise sensors on startup, then auto start. ये सेटिंग आप अप्लाई कर सकते हैं, जिससे कि जब भी आप अपना सिस्टम स्टार्ट करें तो ऑटोमेटिकली स्टार्टअप पे आपको ये सेंसर्स अप्लाई हो जाए, अनेबल हो जाए, ठीक है। ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पर अब आप इसको रन कर देंगे। रन करने के बाद यहाँ पर ये टूल आपका रन हो जाएगा। अभी आपके सिस्टम के जो सेंसर्स हैं उनसे सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे ग्रैब करेगा और फिर आपको बताएगा कि यहाँ पे क्या temperature चल रहा है, किस किस चीज़ का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे न्यू वर्जन दिस और यहाँ पर ऑटोमेटिक अपडेट्स हमें कुछ नहीं चाहिए यहाँ पे, आ, तो हम इसको क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद यहाँ पे इस तरीके की विंडो ओपन हो गई। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेंसर्स यहाँ पे आ रहे हैं, ठीक है, तरह तरह के सेंसर्स यहाँ पे आ रहे हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना cpu temperature यहाँ पे चाहिए, तो cpu के पैकेज, कंप्लीट cpu के पैकेज का temperature आप यहाँ पे यूज लेंगे। तो यहाँ पे आपको एक चीज मिलेगी, यहाँ पे cpu पैकेज, जिसका यहाँ पे करंट temperature इतना चल रहा है, मिनिमम temperature इतना, maximum temperature इतना और एवरेज इतना। यहाँ पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ रही है। अगर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप ये टूल ओपन कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको अपने यहाँ पे टास्क बार आप अपने यहाँ पे टास्क बार पे लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आप इस cpu पैकेज पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा add to tray. Add to tray पे आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके पास टास्क बार पे यहाँ पे आ गया है, जिसपे 44 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे इसका अभी temperature शो कर रहा है। ठीक है, तो ये temperature एवरेज जितना रहना चाहिए उतना ही है फिलहाल, और बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप वीडियो देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं system tray पे, जिससे कि आप इसको ट्रैक कर पाएं। अगर आपके सिस्टम में इशू है तो आप इसको ट्रैक कर सकते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे ये जो system tray है यहाँ पे आ चुकी है, आप देख सकते हैं। इसको मैं ड्रैग करके यहाँ पे ले आता हूँ जिससे कि मेरे को टास्क बार पे नजर आ जाए। ठीक है, इसका आप कलर भी चेंज कर सकते हैं, चेंज कलर। आपको अगर रेड कलर में पसंद नहीं आ रहा है तो आप इसको ग्रीन कलर में देख सकते हैं। ठीक है, या फिर ब्लैक कलर में देख सकते हैं, या फिर जैसे सपोज मैं यहाँ से कस्टम कलर चूज कर लेता हूँ, ग्रीन कलर में मैं देखना चाहता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अब मुझे जो मेरा cpu पैकेज का जो temperature वो यहाँ पे शो कर रहा है। और जैसे ही मैं इस पे लेकर जाता हूँ तो यहाँ पे मिनिमम मैक्सिमम एवरेज temperature भी यहाँ पे शो कर रहा है। अगर बहुत ज़्यादा temperature आपका लगातार बना रहता है cpu का, तो आपको सोचने की ज़रूरत है कि आपको cpu का temperature कम करने के लिए क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए, जिसके लिए मैं आपके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।